सपोज़ करो कि हमारे पास एक पाइप है। मान लो हमारे पास एक पाइप है और इस पाइप के अंदर एक प्लेट है। और मान लो कि ये जो प्लेट है, इस प्लेट का एरिया है ए और ये पाइप इधर से बंद है। और मान लो कि इस पाइप के अंदर आपकी कोई गैस भरी हुई है, लाइक कोई गैस भरी हुई है अंदर और आपका कंटेनर भरा हुआ है। अगर मान लो मैं तुम्हें क्वेश्चन पूछूँ कि मुझे इस पाइप को, मुझे इस एरिया को, मुझे इस प्लेट को एक्स डिस्टेंस आगे लेके जाना है, कितना? अगर मुझे इस प्लेट को एक्स डिस्टेंस आगे लेके जाना है तो मैंने क्या किया? मैंने फोर्स लगाया। मैंने क्या किया? ये जो प्लेट है, मैंने क्या किया? इस पर फोर्स लगाया। तो आप मुझे बताओ, मैंने इस प्लेट पे फोर्स लगाया एफ और इस प्लेट को मैं यहाँ से कहाँ ले गया? इस प्लेट को मैं यहाँ से यहाँ पे लेके आया। तो मैंने कितना वर्क किया होगा सोचो। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है। कोई डाउट तो नहीं है। वर्क क्या होता है? कितना फोर्स लगाया इंटू कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ। तो आपकी प्लेट पहले यहाँ पे थी, आप उसको धक्का मार के यहाँ पे लेके आए, तो कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ एक्स। तो वर्क क्या हो जाएगा? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अगर तुम लोगों को पता हो तो प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है? प्रेशर का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? फोर्स का फॉर्मूला आ जाएगा प्रेशर इंटू एरिया हो जाएगा। तो अगर कोई तुम्हें पूछे कि एक प्लेट है जिसका एरिया है ए और आपने उस पर फोर्स लगाया एफ, तो बताओ आपने कितना प्रेशर लगाया? तो प्रेशर क्या होता है? कितना फोर्स लगाया अपॉन कितना एरिया है। तो फोर्स क्या हो जाएगा? प्रेशर इंटू एरिया। तो फोर्स की जगह हम क्या लिख सकते हैं? P into A into X. लेकिन अब तुम सब ध्यान से सुनना, सब ध्यान से देखो यहाँ पे। तो यहाँ पे आपने जब इस प्लेट को यहाँ से लेके यहाँ तक मूव किया, यहाँ पे, तो आप खुद मुझे बताओ कि बीच में गैस का कितना वॉल्यूम था। इस डायग्राम को वापस बना रहा हूँ, देखो प्लेट यहाँ थी, प्लेट यहाँ से यहाँ आ गई, प्लेट का एरिया ए था और ये डिस्टेंस एक्स थी। तो आप मुझे बताओ ये बीच वाला पार्ट है, इसका वॉल्यूम क्या होगा? इसका वॉल्यूम क्या होगा? एरिया इंटू हाइट होगा। अगर तुम्हें नहीं पता है तो किसी भी बॉडी का वॉल्यूम क्या होता है? एरिया कितना है इंटू हाइट कितनी है। तो यहाँ पे जो सिलेंडर दिख रहा है, ध्यान से देखो, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है ए और हाइट कितनी है एक्स। तो ए इंटू एक्स की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ? पी इंटू we. लिख लो अपनी कॉपी में, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, खासकर फ्लूइड मैकेनिक्स और थर्मोडायनेमिक्स में वर्क हमेशा इसी फॉर्मूले से निकाला जाता है। तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है समझना, देखो कितना प्रेशर लगाया आपने इनटू आपने कितना वॉल्यूम आगे खिसकाया। तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? आपने कितना प्रेशर लगाया इनटू आपने कितना वॉल्यूम आगे खिसकाया। तो ये होता है वर्क का फॉर्मूला। तो जिसको नहीं पता है वो लिख लो अपनी कॉपी में, वर्क डन बाय प्रेशर। तो अगर आप किसी भी प्लेट पे फोर्स लगाते हो और वो प्लेट मूव करती है और पीछे मान लो आपकी कोई गैस भरी हुई है, तो वर्क का क्या फॉर्मूला होगा? आपने कितना प्रेशर लगाया इंटू कितना वॉल्यूम आपने आगे खिसकाया।
ध्रुव देख, देखो ये वाला फॉर्मूला पता है, वर्क होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, और प्रेशर क्या होता है? फोर्स अपॉन एरिया। तो फोर्स को अपन क्या पुट कर सकते हैं? प्रेशर इंटू एरिया। तो फोर्स की जगह क्या आया? फोर्स की जगह आया तेरा प्रेशर इंटू एरिया, और तेरा एक्स पहले से था, और एरिया इंटू हाइट क्या होता है? एरिया इंटू हाइट होता है वॉल्यूम, इसलिए वर्क का फॉर्मूला क्या आया? प्रेशर इंटू वॉल्यूम। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि आपने कितना प्रेशर लगाया इंटू आपने कितना वॉल्यूम आगे खिसकाया। जैसे हमने जब प्लेट यहाँ से लेके यहाँ मूव करी तो बीच में जितनी भी गैस थी उसको आपने कहाँ मूव कर दिया? आगे। तो वर्क का फॉर्मूला क्या है? कितना प्रेशर लगाया इंटू कितना वॉल्यूम मूव किया, ये वर्क का फॉर्मूला है। ठीक है, कोई डाउट है इसमें तो पूछो, लिख लो और आगे स्टार लगा लो दो, work done by pressure. Okay okay, तो देखो हमने क्या फॉर्मूला पढ़ा, हमने ये फॉर्मूला पढ़ा कि वर्क होता है आपने कितना प्रेशर लगाया इंटू कितना वॉल्यूम मूव किया। तो अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि यार मैंने तो थोड़ा सा ही वॉल्यूम मूव किया, तो अगर आपको छोटा सा वॉल्यूम डीवी मूव करना है तो आपका छोटा सा वर्क कितना करना पड़ेगा? तो लिख लो अपनी कॉपी में, ये इस फॉर्मूले का डिफरेंशियल फॉर्म है। Small work is equal to pressure into small volume. तो अगर आपको थोड़ा सा वॉल्यूम आगे खिसकाना है, ज्यादा नहीं खिसकाना है, अगर आपको थोड़ा सा वॉल्यूम आगे खिसकाना है तो आपको थोड़ा सा वर्क कितना करना पड़ेगा? डीडब्ल्यू। तो DW equal to PdV. ये इक्वेशन आगे बहुत बार यूज आएगी, तो लिख लो अपनी कॉपी में। Small amount of work is equal to pressure into small amount of volume. तो अगर आपको थोड़ा सा गैस आगे खिसकाना है तो आपको वर्क भी थोड़ा सा करना पड़ेगा, है ना। अगर आपको बहुत ज्यादा गैस खिसकानी है तो आपको वर्क ज्यादा करना पड़ेगा। तो लिख लो dw equal to PdV, लिख लो अपनी कॉपी में। ठीक है, कोई डाउट है इसमें तो पूछो, कोई भी डाउट है तो पूछो। तो अगर आपको V वॉल्यूम को शिफ्ट करना है तो आपको वर्क करना पड़ता है W, लेकिन अगर, अगर आपको छोटा सा वॉल्यूम dV शिफ्ट करना है तो आपको वर्क भी कितना पड़े, करना पड़ेगा? छोटा सा। तो छोटा सा work is equal to pressure into छोटा सा वॉल्यूम। ठीक है, कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। ओके, कोई डाउट नहीं है। कोई डाउट है तो पूछो। देवांश कोई डाउट है? अनुष्का कोई डाउट है? स्वरा कोई डाउट है तो पूछो।
ओके, कोई डाउट नहीं है। तो अब तुम नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में। टॉपिक लिखो चार्ल्स लॉ टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में चार्ल्स लॉ टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में चार्ल्स लॉ तो चार्ल्स लॉ क्या बोलता है? अब तुम समझना। तो चार्ल्स का लॉ ये बोलता है एट कांस्टेंट प्रेशर मान लो कि आपने प्रेशर क्या रखा? कांस्टेंट रखा। At constant pressure if temperature is increased मतलब अगर आपने प्रेशर कांस्टेंट रखा and if temperature is increased then volume will also increase तो जो आपका कंटेनर है, उसका वॉल्यूम भी क्या करेगा? उसका वॉल्यूम भी क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। है ना? तो सुनो तो चार्ल्स का लो ये बोलता है सपोज़ करो कि आपके पास कोई कंटेनर है। मान लो कि आपके पास ये कंटेनर है और इस कंटेनर में आपके गैस के एटम्स और गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है? आप खुद मुझे बताओ कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे, अगर आप क्या करोगे, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ये सब एटम्स मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे? वाइब्रेट करेंगे। और एटम्स मॉलिक्यूल्स जब वाइब्रेट करेंगे तो ये क्या करेंगे? इस कंटेनर की वॉल पे धक्का मारेंगे। तो होगा क्या? इस कंटेनर का वॉल्यूम क्या हो सकता है? इस कंटेनर का वॉल्यूम बढ़ सकता है। तो volume is directly proportional to temperature. तो चार्ल्स क्या बोलता है? चार्ल्स ये बोलता है कि आप प्रेशर के साथ छेड़छाड़ मत करो। प्रेशर अगर कांस्टेंट है और अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आपका वॉल्यूम भी क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। V directly proportional to T। और याद रखना कांस्टेंट प्रेशर है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं आइसोबारिक प्रोसेस। लिख लो अपनी कॉपी में। कांस्टेंट प्रेशर है तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Isobaric process. तो एट कांस्टेंट प्रेशर अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो वॉल्यूम भी बढ़ेगा। तो V directly proportional to T, और इस प्रपोर्शन को रिप्लेस करेंगे हम एक कांस्टेंट K से, तो V equal to K T। लिख लो अपनी कॉपी में, V equal to K T। तो यहाँ पे आप न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए क्या इक्वेशन यूज करना? V1 upon V two equal to T one upon T two. लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो। तो चार्ल्स क्या बोलता है? चार्ल्स ये बोलता है कि अगर आपने प्रेशर कांस्टेंट रखा और अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आपके एटम्स मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करेंगे, वाइब्रेट करेंगे तो ये कंटेनर की वॉल पे धक्का मारेंगे तो कंटेनर की वॉल फैल सकती है। तो अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आपके कंटेनर का वॉल्यूम बढ़ सकता है। कब? कांस्टेंट प्रेशर पे। प्रपोर्शन को रिप्लेस करो कांस्टेंट के से, तो V equal to K T। T बढ़ाओगे V बढ़ेगा, T घटाओगे आपका V घटेगा। तो V1 upon V two equal to T one upon T two. ध्यान से देखो, V1 के सामने T1 है, V2 के सामने T2 है। लिख लो अपनी कॉपी में, ये चार्ल्स लॉ है। और फिर एक क्वेश्चन मैं सॉल्व कर रहा हूं, अगला तुम्हें सॉल्व करना है। लिख लो इसको अपनी कॉपी में।
और कोई डाउट है इसमें तो पूछ सकते हो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो अब एक क्वेश्चन ध्यान से देखना। तो क्वेश्चन है ये, a container of 2 meter cube has temperature of 27 degree Celsius. कितना टेम्परेचर है? 27 डिग्री सेल्सियस, और वॉल्यूम कितना है? 2 metre cube. If the container expands isobarically, isobarically का मतलब है कि आपका प्रेशर क्या है? Constant. If the container expands isobarically to 4 metre cube, find final temperature. तो आपको बताना है कि फाइनल टेम्परेचर कितना होगा। देखो अब ऐसे क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व करते हैं, इसे समझना। तो a container of 2 metre cube, तो पहले उसका वॉल्यूम कितना था? 2 metre cube, has temperature of 27 degree Celsius. तो पहले टेम्परेचर कितना था? 27 है। याद रखना थर्मो में सब कुछ केल्विन में कन्वर्ट करना। तो टेम्परेचर कितना आ गया? 300 kelvin. If the container expands isobarically, मतलब आपका प्रेशर चेंज नहीं हुआ, आइसोबारिकली एक्सपांड किया टू 4 मीटर क्यूब, तो फाइनल वॉल्यूम कितनी है? 4 मीटर क्यूब। तो क्वेश्चन है बताओ फाइनल टेम्परेचर कितना होगा, तो आपको टी टू निकालना है। तो मैंने तुम्हें क्या फॉर्मूला पढ़ाया था? V one upon V two equal to T one upon T two. तो we one कितना है? टू, we to कितना है? फोर, टी वन कितना है? 300 और टी टू आपको निकालना है। चेक करो कितना आएगा। We one आपको 2 दे रखा है और we to आपको 4 दे रखा है, टी वन आपको 300 दे रखा है और आपको टी टू निकालना है। चेक करो कितना आएगा। तो टी टू कितना आएगा? 600 केल्विन। ये आंसर आएगा। कोई डाउट है इसमें तो पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है इसमें तो अब तुम पूछ सकते हो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो अब एक क्वेश्चन तुम लोग सॉल्व करो। कोई डाउट है? स्वरा कोई डाउट है? अनुष्का कोई डाउट है? परीन, ध्रुव, शिवांश, वैभव भाई कोई डाउट है तो पूछो। देवांश कोई डाउट है तो पूछो। ओके, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। हम एक और लॉ कर लेते हैं, फिर अपन टॉपिक करते हैं। नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में गैल्यूसेक्स लॉ। तो गैल्यूसेक का लॉ ये बोलता है, if volume remains constant, अगर मान लो कि मैं वॉल्यूम को कांस्टेंट रखता हूँ, then if temperature is increased, then if temperature is increased, comma, pressure will also increase, pressure will also increase. तो गैलुसेक का लॉ क्या बोलता है? अगर आपकी वॉल्यूम कांस्टेंट है तो याद रखना वॉल्यूम रिमेन्स कांस्टेंट का मतलब है ये कौन सी प्रोसेस है, ये है आपकी आइसोकोरिक प्रोसेस। अगर तुम्हें ये वर्ड नहीं पता है तो अपनी कॉपी में लिख लो। तो गैलुसेक क्या बोलता है अब तुम समझना। तो गैलुसेक ये बोलता है कि अगर आपकी वॉल्यूम कांस्टेंट है then if temperature is increased, अगर आपने सिस्टम का टेम्परेचर बढ़ाया तो प्रेशर भी बढ़ेगा। कैसे बढ़ेगा अब तुम सब समझना। सपोज करो कि ये कोई कंटेनर है, आप इसका वॉल्यूम नहीं बढ़ा सकते और अंदर आपके बहुत सारे गैस मॉलिक्यूल्स हैं। अंदर क्या है, आपके बहुत सारे गैस मॉलिक्यूल्स हैं। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आप खुद मुझे बताओ, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ये तेज तेज वाइब्रेट करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे? आप खुद बताओ, ये तेज तेज वाइब्रेट करेंगे सब। और अब आप मुझे बताओ, मान लो कि ये, ये कोई दीवार है, एक गाड़ी है जो धीरे धीरे आ रही है, मान लो इसकी वेलोसिटी है टेन मीटर पर सेकेंड, और एक गाड़ी है जो दीवार की तरफ आ रही है थाउजेंड मीटर पर सेकेंड से, और दोनों दीवार से टकराई। आप मुझे बताओ इन दोनों में से कौन सा दीवार पे ज्यादा फोर्स लगाएगा, जो धीरे धीरे आ रहा है कि जो थाउजेंड मीटर पर सेकेंड से आ रहा है? आप खुद सोच के भी देखो, ऊपर वाला टकराएगा तो आपका फोर्स कम लगेगा, मतलब प्रेशर कम लगेगा। नीचे वाला टकराएगा तो आपका फोर्स ज्यादा लगेगा, मतलब प्रेशर ज्यादा लगेगा। तो अगर तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आपके एटम मॉलिक्यूल तेज तेज वाइब्रेट करेंगे, तो जब ये दीवार से टकराएँगे तो दीवार में प्रेशर भी ज्यादा लगाएँगे। इसलिए गैलुसेक क्या बोलता है कि अगर आप वॉल्यूम को कांस्टेंट रखते हो, मतलब अगर आप वॉल्यूम नहीं बढ़ने दोगे, आप वॉल्यूम को उतना ही रखोगे, तो टेम्परेचर बढ़ाने पे प्रेशर बढ़ेगा। तो P directly proportional to T। लिखो अपनी कॉपी में, लिख लो इसको, लिख लो। तो गैलुसेक क्या बोलता है? गैलुसेक ये बोलता है कि अगर आप वॉल्यूम कांस्टेंट रखते हो और सिस्टम का टेम्परेचर बढ़ाते हो तो सिस्टम के अंदर जो प्रेशर है वो भी क्या होगा, वो भी बढ़ जाएगा। लिख लो। और गैलुसेक लॉ में आप वॉल्यूम कांस्टेंट रखते हो, और जब वॉल्यूम कांस्टेंट है तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं आइसोकोरिक प्रोसेस। लिख लो अपनी कॉपी में, ठीक है। तो अब देखो, अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, देखो समझना सब। तो आपका एक second, just give me one second.
हाँ, ये सब ये सब Uh, right now I feel like there's a case is coming by a ServiceNow.
देखो तो प्रेशर आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है? टेम्परेचर के। तो प्रपोर्शन को रिप्लेस करो एक कांस्टेंट के से तो P equal to क्या हो जाएगा? के टी और न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करोगे? P1 upon P2 is equal to T1 upon T2 लिख लो अपनी कॉपी में। तो गैल्यूसेक लॉ के नीचे लिख लो P1 upon P2 is equal to T1 upon T2 तो अगर आपका वॉल्यूम कांस्टेंट है और अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो जो प्रेशर है वो भी क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। प्रपोर्शन की जगह कांस्टेंट लगाया के तो P equal to K T और न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए आप ये इक्वेशन यूज़ करते हो। P1 upon P2 equal to T1 upon T2 लिख लो। फिर ये न्यूमेरिकल तुम्हें ही सॉल्व करना है, मैं आपकी हेल्प नहीं करूँगा। लिख लो इसको अपनी कॉपी में। तो वापस याद रखना लास्ट क्लास में मैंने आपको बॉयल्स लॉ पढ़ाया था। बॉयल्स लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट था। आज मैंने चार्ल्स लॉ पढ़ाया, उसमें तुम्हारा प्रेशर कांस्टेंट था। फिर मैंने तुम्हें गैल्यूसेक लॉ पढ़ाया, इसमें तुम्हारा वॉल्यूम कांस्टेंट था, है ना? लिख लो अपनी कॉपी में इसको। और अब एक न्यूमेरिकल सॉल्व करो तो क्वेश्चन है ये। सब क्वेश्चन लिखो अपनी कॉपी में। A container a container of two meter cube has pressure of 10,000 pascal at 27 degree Celsius. तो 27 डिग्री सेल्सियस पे उसमें प्रेशर कितना था? 10000 पास्कल। If मान लो temperature is increased to 227 degree Celsius, find final pressure. तो आपको बताना है कि फाइनली प्रेशर कितना होगा। सोचो क्या आएगा इसका आंसर, सब लगाओ दिमाग। तो a container of 2 meter cube has pressure of 10,000 pascal at 27 degree Celsius. If temperature is increased to 227 degree Celsius, मैं लिखना भूल गया था, आइसोकोरिकली, मतलब आपका वॉल्यूम चेंज नहीं करा, आइसोकोरिकली फाइंड फाइनल प्रेशर। तो आपको बताना है कि फाइनल प्रेशर कितना होगा। तो पहले प्रेशर कितना था, P1, check करो, 10,000 पास्कल। पहले टेम्परेचर कितना था, 27 डिग्री, मतलब कितना हो जाएगा 300 केल्विन। अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा के 227 कर दिया तो T2 कितना हो जाएगा, 227 प्लस 273, तो ये हो जाएगा तुम्हारा सिक्स फाइव हंड्रेड केल्विन। तो आपको बताना है कि आपका फाइनल प्रेशर कितना हो जाएगा और तुम्हें क्या इक्वेशन यूज करनी है, P1 upon P2 equal to T1 upon T2। Solve करो तुम्हें आंसर मिल जाएगा। और कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो। तो 500 अपॉन तीन सौ इंटू दस हज़ार। पास्कल, ये इसका आंसर है। चेक कर लेना, पचास हज़ार बाई तीन। किसी को इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। कोई भी डाउट है तो आप क्लियर कर सकते हो, पूछ लो। नहीं तो मैं नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ रहा हूँ। देवांश, कोई डाउट है तो पूछो यार।
No sir.
Okay कोई डाउट नहीं है। पूछ लो, अनुष्का, कोई डाउट है इस क्वेश्चन में? परीन, कोई डाउट है तो पूछ लो। ओके तो कोई डाउट नहीं है तो देखो मैंने तुम्हें अब तक तीन लॉ पढ़ा है। एक मैंने आपको पढ़ाया था बॉयल्स लॉ, एक मैंने आज आपको पढ़ाया चार्ल्स लॉ, और एक और मैंने आपको पढ़ा रखा है वो है, आज ही पढ़ाया गैल्यूसेक्स लॉ। बॉयल्स लॉ में आपका P inversely proportional to V था और आपकी प्रोसेस क्या थी? आइसोथर्मल, क्योंकि आपका टेम्परेचर कांस्टेंट था। चार्ल्स लॉ में आपका V directly proportional to T था और आपका प्रोसेस क्या थी? आइसोबारिक, आपका प्रेशर कांस्टेंट था। और गैल्यूसेक लॉ में आपका प्रेशर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर था और ये प्रोसेस क्या थी अपनी? आइसोकोरिक। आइसोकोरिक में क्या कांस्टेंट होता है? वॉल्यूम। तो इन तीनों प्रोसेस में अब तक कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, नहीं तो फिर मैं इन तीनों इक्वेशन को कंबाइन कर रहा हूँ। कोई डाउट है तो पूछ लो। ये बॉयल्स लॉ लास्ट क्लास में पढ़ाया था, चार्ल्स लॉ और गैल्यूसेक लॉ मैं तुम्हें आज पढ़ाया। ठीक है, कोई डाउट नहीं है तो अब तुम ध्यान से सुनो, टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, आइडियल गैस इक्वेशन। तो आइडियल गैस इक्वेशन ये बोलती है कि अगर आपके पास कोई कंटेनर है और मान लो कि इस कंटेनर में कोई आइडियल गैस है, कोई भी गैस आइडियल कब होती है ये भी हम आगे पढ़ेंगे। मान लो इस कंटेनर के अंदर प्रेशर पी है, इसका वॉल्यूम we है, अंदर टेम्परेचर टी है, मान लो नंबर ऑफ मोल्स एन है और गैस कांस्टेंट है आर, तो आइडियल गैस बोलती है पीवी इक्वल टू होता है एन आर टी। यहाँ पे पी मतलब क्या होता है? पी मतलब होता है प्रेशर, we का मतलब होता है कंटेनर का वॉल्यूम कितना है, एन का मतलब है नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, उसका फॉर्मूला होता है mass upon molar mass, T होता है आपका टेम्परेचर, पर किसमें लेना है याद रखना, किसमें लेना, केल्विन में, पर आर होता है, आर की वैल्यू होती है 8.314, लिख लो अपनी कॉपी में। आर की वैल्यू क्या होती है 8.314, लिख लो अपनी कॉपी में, और फिर अपन एक न्यूमेरिकल करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, लिख लो। ये है आइडियल गैस इक्वेशन। तो आइडियल गैस इक्वेशन बेसिकली किसके लिए लिखी जाती है? एक आइडियल गैस के लिए। तो कौन सी गैस आइडियल होती है, कौन सी नहीं होती है, इस पे मैं आगे धीरे धीरे आऊँगा, है ना, लेकिन लिख लो अपनी कॉपी में, ये रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कोई भी कंटेनर है जिसमें गैस भरी हुई है, तो अंदर प्रेशर पी है, मान लो वॉल्यूम we है, नंबर ऑफ मोल्स एन है, और मान लो टेम्परेचर टी है, आर की वैल्यू तुम्हें याद रखनी है 8.314 तो अगर आपके पास कोई भी चार चीज़ें हैं तो आप पांचवी चीज़ निकाल सकते हो। लिख लो अपनी कॉपी में।
सर
हाँ पूछो।
सर यहाँ पे प्रेशर की यूनिट पास्कल लेनी है कि एटमॉस्फेयर
पास्कल लेनी है। पास्कल। फिजिक्स में तुम कभी भी मीटर किलोग्राम सेकंड से अलग नहीं जाओगे।
ओके सर
प्रेशर हमेशा पास्कल। वॉल्यूम हमेशा किसमें लेना है? मीटर क्यूब में। कभी भी लीटर में मत लेना। वॉल्यूम किसमें लेना है? मीटर क्यूब में। R eight point three one four temperature लेना है केल्विन में।
सर
हाँ पूछो।
सर आप ये इक्वेशन कहाँ से लाए हो?
ये इक्वेशन भी अपन डिराइव करेंगे। एक्चुअली थोड़ा सा अपनी बुक में सीक्वेंस में गड़बड़ है। अपनी बुक में पहले थर्मो आता है, फिर काइनेटिक थ्योरी ऑफ़ गैसेस आता है। पर इतना वियर्ड चीज़ है, ये वाली चीज़ मैं यहाँ यूज़ करता हूँ। तो मुझे पहले पढ़ाना पड़ता है, बाद में मैं डिराइव करूँगा। क्या कर सकते हो? ये आ जाएगा।
Yes sir sir
ये जो ये जो तो देख रहा है ना, ये अपन पूरा डिराइव करेंगे।
ओके सर.
ये पूरा डिराइव होगा। देखना, ये मैं प्रेशर निकाल के ये जो इक्वेशन दिख रही है ना, ये पूरी की पूरी मैं तेरे को डिराइव करके बता दूँगा। थोड़ा थोड़ा टाइम लगेगा, एक दो क्लास। ठीक है, ये तुमने लिख लिया। तो अब तुम ध्यान से देखो, सबसे पहले हम आर की यूनिट निकालना सीखेंगे। तो फॉर्मूला क्या है? PV equal to N R T तो प्रेशर क्या होता है? पास्कल। पास्कल को अपन क्या लिख सकते हैं? न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर क्योंकि प्रेशर क्या होता है? फोर्स अपॉन एरिया वॉल्यूम क्या होता है? मीटर क्यूब एन होता है नंबर ऑफ़ मोल्स मोल की यूनिट क्या होती है? एमओएल आर की यूनिट तो मुझे निकालनी है। और टेम्परेचर की क्या होती है? केल्विन तो मीटर स्क्वायर से आपका मीटर क्यूब गया तो न्यूटन इंटू मीटर अगर तुम्हें नहीं पता है तो न्यूटन इंटू मीटर न्यूटन मतलब फोर्स मीटर मतलब displacement force into displacement work तो इसको अपन कहते हैं जूल और जूल अपॉन मोल केल्विन तो ये होती है तुम्हारे आर की एसआई यूनिट लिख लो, बहुत बार कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम में ये आ चुका है कि आर की एसआई यूनिट क्या होती है? Joule mole inverse kelvin inverse लिख लो अपनी कॉपी में। मैं मोल और के को ऊपर ले आया, इसलिए मैंने इनवर्स लगा दिया और आर की वैल्यू कितनी होती है? 8.314 लिख लो। लिख लो इसको। और कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। ओके कोई डाउट नहीं है तो अब एक क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। एक सेकंड ना।
तो कोई डाउट नहीं है तो अब एक क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन है ये। सपोज़ करो कि ये एक कंटेनर है। मान लो कि इस कंटेनर का जो वॉल्यूम है, वो आपको दे रखा है टू मीटर क्यूब और मान लो कि इस कंटेनर के अंदर जो टेम्परेचर है, वो आपको दे रखा है सत्ताईस डिग्री सेल्सियस और इस कंटेनर के अंदर 40 ग्राम हीलियम गैस है। कितनी है? 40 ग्राम हीलियम गैस भरी हुई है कंटेनर के अंदर। वॉल्यूम कितना दे रखा है? टू मीटर क्यूब टेम्परेचर कितना दे रखा है? 27 डिग्री सेल्सियस। तो आपको बताना है, क्वेश्चन है find pressure on walls of container find pressure on walls of container मतलब आपको पी निकालना है। चेक करो क्या आएगा इसका answer find pressure on walls of container ये कंटेनर है, इसके अंदर 40 ग्राम हीलियम गैस भरी हुई है। अगर तुम्हें नहीं पता है तो हीलियम का जो मोलार मास होता है वो होता है चार ग्राम। इसका वॉल्यूम है टू मीटर क्यूब, अंदर का टेम्परेचर है सत्ताईस डिग्री। आपको बताना है प्रेशर कितना होगा। तो पहले चेक करो कि PV equal to NRT में आपको क्या क्या दे रखा है। आपको टी दे रखा है, चेक करो। सत्ताईस डिग्री केल्विन में कन्वर्ट करो 300 केल्विन आ जाएगा। आपको टी दे रखा है, आपको वी दे रखा है, आर आपको याद रखना है। तो एन क्या होता है, नंबर ऑफ़ मोल्स, उसका formula mass upon molar mass. तो कितना मास है 40 ग्राम, मोलार मास कितना है 4 ग्राम, तो ये कितना आ जाएगा 10। तो आपके पास एन भी है, बचा पी, तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, प्रेशर मिल जाएगा। कोई डाउट है इसमें तब आप पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है तो पूछ लो यार। ये एक कंटेनर है, इसके अंदर आपकी 40 ग्राम हीलियम गैस भरी हुई है, तो उससे मैंने नंबर ऑफ़ मोल्स निकाल लिए। कैसे निकाला, कितना मास है और मोलार मास कितना है, 40 ग्राम अपॉन 4 ग्राम 10 आ गया। वॉल्यूम दे रखा है, टेम्परेचर दे रखा है, केल्विन में कन्वर्ट कर लिया, तो PV equal to NRT में क्या मिल जाएगा, मुझे पी मिल जाएगा, क्योंकि बाकी सब कुछ दे रखा है। कोई डाउट है इसमें तब आप पूछ सकते हो। परीन कोई डाउट है, वैभव भाई कोई डाउट है, स्वरा, अनुष्का कोई डाउट है तो पूछो। किसी इसमें ये डाउट आ रहा है वापस बता दो हमें। एक और क्वेश्चन, हाँ एक क्वेश्चन मैं तुम्हें करने को दे रहा हूँ, एक क्वेश्चन मैं आपको करने को दे रहा हूँ। तो क्वेश्चन है ये, मान लो कि आपके पास ये कंटेनर है, और मान लो कि इस कंटेनर का जो वॉल्यूम है वो है फोर मीटर क्यूब, और मान लो अंदर आपके पास दस ग्राम हाइड्रोजन गैस है। कितनी? दस ग्राम हाइड्रोजन गैस है, और टेम्परेचर आपको दे रखा है 127 डिग्री सेल्सियस। कितना दे रखा है? 127, और प्रेशर आपको दे रखा है two into ten raise to power five pascal. तो आपको बताना है कि इस कंटेनर का वॉल्यूम कितना होगा। सॉरी, वॉल्यूम क्या, इस कंटेनर का प्रेशर, सॉरी, आपको वॉल्यूम नहीं दे रखा है, आपको वॉल्यूम निकालना है इसमें। आपको दे रखा है टेम्परेचर 127 है, प्रेशर है two into ten raise to power five pascal, अंदर 10 ग्राम हाइड्रोजन गैस है। जिसको नहीं पता है तो एच टू का जो मोलार मास होता है वो होता है 2 ग्राम। तो आपको बताना है कि इसका वॉल्यूम कितना है। चेक करो, PV equal to N R T, P है वी नहीं है, एन निकालना है, एन क्या होता है? मास अपॉन मोलार मास। तो मास कितना है 10, मोलार मास कितना है 2, तो नंबर ऑफ मोल्स कितना आ गए 5, एन आ गया, आर है और 127 है, इसमें आप 273 ऐड करो तो ये कितना आ जाएगा, टेम्परेचर आ जाएगा तुम्हारा 400 केल्विन। तो आपको इससे क्या मिल जाएगा, आपको वी मिल जाएगा। इस तरीके से करते हैं। कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है आइडियल गैस इक्वेशन में तो क्लियर करो, तीनों लॉ में कोई डाउट है तो भी आप क्लियर करो, कुछ भी पूछना है तो आप पूछ सकते हो, नहीं तो फिर मैं नेक्स्ट टॉपिक पे आ रहा हूँ। ओके, कोई डाउट नहीं है तो टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, work done, work done in isochoric process. तो एक आइसोकोरिक प्रोसेस में कितना वर्क होता है? आइसोकोरिक का मतलब अगर तुम भूल गए हो तो आइसोकोरिक का मतलब होता है कि वॉल्यूम क्या है, कांस्टेंट है। तो सपोज करो कि मेरे पास एक कंटेनर है जिसमें मान लो प्रेशर P1 है, वॉल्यूम V1 है और टेम्परेचर T1 है। मान लो नंबर ऑफ मोल्स N है और गैस कांस्टेंट R है। और मान लो कि मैंने इस सिस्टम पे एक आइसोकोरिक प्रोसेस करी। आइसोकोरिक का मतलब है कि मैंने वॉल्यूम को ना तो बढ़ने दिया ना घटने दिया। मान लो मैंने इस सिस्टम को गर्म किया, टेम्परेचर बढ़ाया तो प्रेशर चेंज होगा। तो मान लो आइसोकोरिक प्रोसेस करने के बाद आपका कंटेनर तो बंद है तो नंबर ऑफ़ मोल्स तो उतने ही रहेंगे, क्योंकि कंटेनर बंद है तो ना तो कोई गैस अंदर आ सकती है, ना अंदर की गैस बाहर जा सकती है। तो एन उतना ही रहेगा आर उतना ही रहेगा। मान लो आपका प्रेशर हो गया P2, लेकिन ये आइसोकोरिक प्रोसेस है। वॉल्यूम अभी भी कितना रहेगा V1 और मान लो टेम्परेचर हो गया T2 ठीक है? वॉल्यूम सेम क्यों रखा? क्योंकि आइसोकोरिक है वॉल्यूम कांस्टेंट है। तो एक तो तुम्हें क्या याद रखना है, जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो तुम्हें क्या करना है देखो, प्रोसेस चालू होने से पहले आइडियल गैस इक्वेशन लिखो। तो P1 V1 equal to N R T one क्योंकि PV equal to NRT होता है तो प्रोसेस चालू होने से पहले प्रेशर P1 था, वॉल्यूम V1 था, टेम्परेचर T1 था, नंबर ऑफ़ मोल्स N थे, गैस कांस्टेंट R था। एक क्या करो, प्रोसेस खत्म होने के बाद आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, तो P2 V1 equal to N R T two, क्योंकि बाद में टेम्परेचर T2 हो गया, प्रेशर P2 हो गया, और दोनों को डिवाइड करो तो एन आर से एन आर गया, V1 से V1 गया, तो आपकी इक्वेशन क्या बनेगी, P1 upon P two equal to T one upon T two. एक तो तुम्हें ये लिखने की हैबिट डालनी पड़ेगी, और दूसरा अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि आइसोकोरिक प्रोसेस में वर्क क्या होता है, तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, pressure into change in volume. लेकिन आप खुद मुझे बताओ, आइसोकोरिक प्रोसेस में वॉल्यूम कांस्टेंट है तो चेंज इन वॉल्यूम क्या होगा, जीरो, क्योंकि डीवी का मतलब क्या होता है, आपने कितना वॉल्यूम चेंज किया, तो डीवी जीरो है तो वर्क डन कितना होगा, जीरो। याद रखना एक आइसोकोरिक प्रोसेस में वर्क कितना होता है, जीरो। और एक और तुम्हें कौन सी इक्वेशन याद रखनी है, ये वाली, लिख लो अपनी कॉपी, लिख लो इसको, और इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो फिर हम एक न्यूमेरिकल करेंगे। तो न्यूमेरिकल है ये, सपोज करो कि आपके पास एक कंटेनर है, मान लो कि इसके अंदर अभी प्रेशर है टेन थाउजेंड पास्कल, इसका वॉल्यूम अभी है टू मीटर क्यूब, अभी इसके अंदर टेम्परेचर है सत्ताईस degree, number of moles N है, गैस कांस्टेंट आर है, और मैंने इस पे एक प्रोसेस करी और मैंने देखा कि प्रोसेस करने के बाद इसका वॉल्यूम उतना ही रहा टू मीटर क्यूब, लेकिन इसका प्रेशर बढ़ के हो गया बीस हजार पास्कल।
तो एक तो आपको बताना है कि फाइनल टेम्परेचर कितना होगा तो आपको दो चीज़ें बतानी है। क्या बतानी है? मान लो ये P1 है V1 है T1 है, मान लो ये P2 है V2 है और T2 है। तो अब क्वेश्चन क्या है? Find T2 final temperature कितना होगा और वर्क कितना होगा। तो ये क्वेश्चन है। तो जब भी थर्मो में ऐसा क्वेश्चन आए तो चेक करो कि ये प्रोसेस है कौन सी। देखो, क्या प्रेशर कांस्टेंट है क्या नहीं है? पहले दस था, फिर बीस हो गया। क्या टेम्परेचर कांस्टेंट है? पता नहीं। लेकिन क्या वॉल्यूम कांस्टेंट है? हाँ। मतलब ये कौन सी प्रोसेस है? एक बात तो पक्का है कि ये कौन सी प्रोसेस है? आइसोकोरिक। तो वर्क तो कितना होगा? ज़ीरो। बात ही खत्म। अब T2 कैसे निकालेंगे? मैंने तुम्हें अभी सिखाया फॉर्मूला कैसे लिखा जाता है ऐसे। P1 upon P two equal to T one upon T two तो P1 upon P two equal to T one upon T two आपके पास P1 भी है P2 भी है P2 भी है और T1 भी है। आपको T2 निकालना है, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। देव्यांश, कोई भी डाउट है, अनुष्का, कोई भी डाउट है तो बेटा आप क्लियर कर सकते हो। आइसोकोरिक प्रोसेस में किसी को कोई डाउट है तो पूछो। आइसोकोरिक में कंटेनर का वॉल्यूम ना तो बढ़ता है, ना घटता है। तो जब वॉल्यूम ही चेंज नहीं होगा तो वर्क डन क्या होगा? ज़ीरो। क्योंकि वर्क क्या होता है? Pressure into change in volume. पर साला वॉल्यूम तो चेंज हुआ ही नहीं, पहले जितना था बाद में भी उतना ही है, तो वर्क कहाँ आएगा? तो वर्क कितना आ जाएगा? ज़ीरो। और बाकी इस क्वेश्चन को ऐसे करते हैं। तो आज हमने बेसिकली क्या पढ़ा? Boyle's law, Charles law, Gay-Lussac law, work done by pressure, फिर work done in isochoric process. इन सब टॉपिक में किसी को कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे आइसोबारिक में वर्क, आइसोथर्मल में वर्क, एक और टॉपिक में कराऊँगा एडियाबैटिक। तो नेक्स्ट क्लास डेरिवेशन मतलब थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कुछ डाउट है तो आप पूछ सकते हो, टाइम दो मिनट बचा है, उसमें ज्यादा मैं करा नहीं पाऊँगा। अब कोई डाउट है तो पूछो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो देखो आज जो मैं तुम्हें शीट भेजी है उसमें सारे क्वेश्चन तुम नहीं कर पाओगे। तुम एक काम करना, आज जो शीट भेजी है उसमें कुछ कुछ क्वेश्चन तुम कर पाओगे, एक बार देखना। नेक्स्ट क्लास के बाद तुम सारे क्वेश्चन कर पाओगे शीट के, ठीक है? और कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो।
सर sir sir P one upon P two equals to T one upon T two ये खाली आइसोकोरिक प्रोसेस के लिए ही वैलिड होगी ना?
हाँ पूछो। हाँ हाँ, क्योंकि आइसोकोरिक के लिए वैलिड होगी ना बेटा। देवांश देख, अपना ये इक्वेशन आया कहाँ से? क्योंकि v से v कटा तभी तो आया, तो v से v कब कटेगा? जब आइसोकोरिक होगी।
Okay sir got it.
और पूछो, कुछ पूछना है तो। ओके ठीक है।